नमस्कार, आज मैं फिर दो दिन तीन दिन के गैब के बाद आपके सामने उपस्तित हो रहा हूँ पहले जो तीन चार दिन तेवहारों के समय में नहीं उपस्तित हो पाया उसका कारण मैंने बताया था आज मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों ने, हमारे बहुत से शुप्चिंतकों ने, बहुत से परिवार के तमाम सदस्यों ने मुझे मेरी नई जिम्मेदारी के लिए बढ़ाई दी है, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कोई एक हफ़ते पहले मुझे उत्तर प्रदेश सरकार ने एक नई जिम्मेदारी सौपी है, मेरा अपॉइन्मेंट किया है उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस वेज और इंडिस्ट्रियल डेवलप्मेंट अथॉरिटी यूपीडा जिसको सौट फ़र्म में कहते हैं, आप गूगल में जाएंगे तो शायद आपको इसकी विस्तार से जानकारी हो जाएगी हिंदी में इसको उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस वेज और अध्योगिक विकास प्राधिकरण जाना जाता है इसमें मुझे नोडल अफसर पूर्वांचल एक्सप्रेस वेज फार सेक्योरिटी एंड सेफ्टी और ट्रैफिक मिनिजमेंट और रेगुलेशन इस स्पेस्पिक टास्क के लिए पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के लिए मुझे अपॉइंट किया गया है ये पुर्वांचल एक्सप्रेसवे करीब तीन सो चालिस किलूमीटर लंबा है लखनव से शुरू होकर ये बिहार के बॉर्डर यानि बकसर और बलिया के बीच में जो पुल है उससे करीब 18 किलूमीटर पहले जिला गाजीपुर में हैदरिया में ये टर्मिनिट होगा तीन सो चालिस किलूमीटर लंबा सिक्स लेन एक्सप्रेसवे उत्तर परदेश में इसके पहले जो एक्सप्रेसवे बना इस अथारिटी ने जिसको बनवाया वो लखनव आगरा एक्सप्रेसवे था जो पिछले पान सालों से चल रहा है इसमें नई जिम्मेदारी के साथ जो मैं आपके समक्ष समय नहीं दे पाया उसका कारण ये था कि एक्सप्रेसवे बन कर तयार हो गया है इसकी रोड बन कर तयार हो गई हैं, बाकी पेराफरनिलिया भी बहुत जल्दी तयार हो जाएगा और इसी महीने की सोला तारिक को माननी परधान मंत्री जी इसको राष्ट के नाम समर्पित तरेंगे इसका उद्घाटन होगा जिस पर गाड़ियों का आवागमन शुरू हो जाएगा इसी कारण से मैं अपने तमाम टीम के लोगों और अधिकारियों के साथ बार बार यहां से गाजीपुर, यहां से मव, यहां से आजमगड, यहां से सुल्तानपुर और वो स्थान जहां पर माननी यह प्रधान मंत्री जी को घाटन करना है वहां तक जाने की वेज़े से राथी में बहुत रात में लोट पाता था और आपको समय नहीं दे पा रहा था एक्सप्रेस्वेज की सिक्योर्टी जो देश भर की है उसको सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर करती है तमाम महराश्ट में बहुत धेर सारे हैं जैसे मुंबई से पुने तक का हाईवे है बहुत ढेर सारे देश भर में highways, express ways बने हैं, not highways, express ways बने हुए हैं तो इस express way के लिए एक international standard का या international जो इनके मानक हैं अंतरराश्टिये मानकों पर आधारित एक full-proof security model तैयार किया जाना है जिसकी जिम्मेदारी सरकार ने दी है इसी बज़े से पिछले दो-तीन दिनों से मैं आपके समक्ष नहीं आ पाया दूसरी एक और important बात आपको बतानी है कि ये जो तमाम cyber fraud के तरीके हैं इसी तरह के एक fraud से मेरा भी आमना सामना हुआ बात परसों रात की करीब डिर बज़े की है एक WhatsApp मेसेज आया मेरे पास जिस पे फोटो लगी हुई थी एक बहुत ही मशुहूर retired I.S. अफसर जो प्रमुक्ष चीव राजयपाल रहे हैं और यहां अलग-अलग के पेस्टी में बहुत important जगहों पे रहे हैं लेकिन कोई 7-8 साल पहले वो retired हो गए जब मैं यहां specificity था तो वो उस समय प्रमुक्ष चीव श्री राजयपाल थे उनकी फोटो लगी हुई और एक नंबर से अन्नोन नंबर से उनकी फोटो आई मैसेज आया हाई राजेश, हाओ अई यू होपिंग यूरी थिंग इस फाइन अट यूर एंड मुझे फोटो देखी मैंने मुझे बड़ा ताजूब हुआ कि पिछले दस सालों से कभी इन्होंने मैसेज नहीं किया, कभी कॉल नहीं किया रेटार्मेंट के बाद संभोत है, उरी सा अपने ग्रिह राज्य में चले गए थे अचानक कैसे इन्होंने याद किया मैंने भी तुरंत रिप्लाई किया, I am fine sir, how are you और कहा हैं आप, where are you now located इसके पहले कि वो उसका जवाब दे, उधर से एक आया कि राजेश, I want to connect you with my page, exact wording ये थी, I want to connect you with my page मैंने पूछा which page, फिर अगले माइसेस दिया, facebook page, question mark उसने कोई जवाब नहीं दिया, मुझे थोड़ा आठ पटा लगा, क्योंकि वो इतने शालीन, सज्जन, well-behaved आये सफसर रहे, उनकी बड़ी अच्छी रेपोटेशन होते है, प्रदेश काडर में रही है, मैंने इसके पहले कि मैं कुछ कहता, उन्होंने एक message दिया, कि राजेश, just to connect you from my, connect you to my page, you will get a six digit number, code number, please send me that code number, and WhatsApp has given me this code number, six digit का number, three, four, five, something करके एक number होने दिया, मुझे थोड़ा सा अठपटा सा लगा, कि इतने दिनों बाद कोई आदमी मुझे अपने किसी पेज से, जिसका नाम भी नहीं बता रहा है वो, क्योंकि अगर वो Facebook पेज बताते तो मैं कहता सा लिंक भेज दीजे, मैं add हो जाऊंगा, थोड़ा सा अठपटा लगा, मैंने उस नंबर को कॉल किया, वो नंबर बन था, फिर मैंने उस पर WhatsApp कॉल की, तुरंत कट गया और मेसेज आया, कि right now, I am in a video conference, we'll talk to you later, रात में देड़ बजे, एक retired officer, ISF sir, जो 6-7 साल पहले retire हो गया हो, कौन सी video conferencing करेगा, फिर मैंने जवाब लिखा, sir, just wanted to speak to you, उसका message आया, कि the code number has a time limit, please send me immediately, I have sent you my code number, मैंने फिर WhatsApp कॉल मिला दी, उसके तुरंत वाद उसने मेरा number block कर दी, मेरी समझ में नहीं आया, मुझे ध्यान आया कि मुझसे करीब 15 दिन पहले एक हमारे परमित्र हैं, उन्होंने मुझे एक समस्या बताई थी, उन्होंने कहा, भाई साब, मेरा WhatsApp हैक हो गया, हमने कहा, यह संभव नहीं है, end to end, encrypted WhatsApp कैसे आपका हैक हो जाएगा, बोले साब, मेरा WhatsApp मेरे फोन पर नहीं चल ला है, पर यह चल कहीं और रहा है, क्योंकि उस पर मेरी तस्वीर है, और वो हमारे जो फ्रेंड्स हैं, उन्होंसे बात कर रहा है, तरह तरह की बातें उन्होंसे पूछ रहा है, लोगों ने फोन करके मुझे बताया, मैं हैरान हूँ, तो मैंने का आप फोरण ऐसा काम करी, कि जिन लोगों से बाचीत उसकी हो रही है, उन्होंसे स्क्रीन शॉर्ट मंगा के, कल आप साइबर सेल में इसकी शिकायत कर दें, और तब तक के लिए अपना फोन आफ कर दें, फिर आउन करें, हो सकता है, ठीक हो जाए, क्योंकि इस तरह की बात मुझे पता नहीं थी, उन्होंने फोन आफ कर दिया, सबेरे उन्होंने बताया, कि साब मैं सुबह तक फोन हमारा आफ रहा, लेकिन मेरा वाटसेप चल रहा है, मेरा नहीं जो मेरे नाम का, जिस वाटसेप को मैं जिकर कर रहा हूं, जिसने भी हैक किया है, वो उसको चला रहा है, वो बराबर मेरे contact में जो जो लोग हैं उनसे सबसे बात कर रहा है मेरी रिश्दारों में जो महिलाएं हैं मेरी भावी हैं या बाकी लोगों से वो बराबर बात कर रहा है तरह तरह की सुचना है उनसे मांग रहा है तो मैंने कहा वो साइबर क्राइम वाले ही ये समझ पाएंगे मेरी जानकारी में इस तरह का कोई फ्रॉड नहीं है मैंने फॉर अन गूगल उठाया परसों रात में ही करीब दो बजे के आज परस गूगल किया फॉर अन गूगल पर आ गया कि ये वाटसेप का नए तरह का फ्रॉड है इसका नाम है वाटसेप ओटीपी फ्रॉड और कहीं कहीं इसका नाम लिखा है गूगल में वाटसेप ओटीपी स्कैम और इसके बारे में पूरी जानकारी ये दी हुई है इंडिया टुडे में इंडिया टुडे के अंक में ये सारी जानकारी दी हुई है ये है इसी मई या जून का है जिसमें ये जानकारी दी गई है है छे अप्रेल छे अप्रेल दो हजार एकिस के इंडिया टोड़े के एडिशन में इस फ्रॉड की पूरी जानकरी दिये है आप नेट पे चले जाएं और इसको सर्च करें उसमें तरीका ये बताया गया है कि आपके नंबर पर वाटसेप कोई आदमी उसको लॉग इन करता है वाटसेप पे जब आप जाएंगे तो आपका मुबाइल नंबर पूछेगा तो आप अपना मुबाइल नंबर लिखेंगे जो फ्रॉड सर हैं उनको अगर आपका मुबाइल नंबर मिल गया तो वो आपका नंबर ट्राई करेंगे जब वो नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे तो वो कहेगा कि आपका आपने मुबाइल शायद चेंज किया है आपके पुराने नंबर पर एक OTP भेजा जा रहा है क्रिपया वो OTP लिखें और जैसे ही आप OTP लिखेंगे आपके मुबाइल फोन से पूरा वाटसेप उसके मुबाइल फोन पर चला जाएगा उसके पास वाटसेप पर आपने जो जो चीजें सेव कर रखी हैं जिससे जिससे बाग करते हैं चैट की डीटेल सब उसके आसपास उसके पास चली जाएगी उसमें आपने मम्मी के नाम से पापा के नाम से बेहनों के नाम से घर लिखके और नाम पत्नी का नाम है तो नाम से आप फीड किये रहते हैं फिर वो उसको फोन करेगा, वाटसेप पर उसको वो करेगा, चैट करेगा, कहां हो, क्या हो, उसे अटपटा लगेगा, भई ये तो यही ही क्यों पूछ रहे हैं, लेकिन इतनी स्मार्टली वो करते हैं, मुझे ऐसा लगता है, कि ऐसे किसी व्यक्ति को OTP, फ्रॉड या स्कैम में, जिनमें पतनायक साब का भी नंबर रहा होगा, वो उसने, क्योंकि उनके पास मेरा नंबर फीट था, उसमें मैं स्पिसिटी था, वो हैक करके, वो इस तरह से हमारे कॉंटेक्ट सब हैक करना चाहता था, मैं बता इसलिए रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरे किस्साग कोई परिवार का कोई सदस से इस तरह की जालसाजी के जाल में फंसे, सभी लोग एक बार फिर से, गूगल पे जाके इस वाटसेप, OTP, स्कैम के बारे में, क्योंकि जो आदमी आपको मेसेश करेगा, आईडी उसकी वही होगी, जो आप हमेशा इस्तिमाल कर रहे हैं, फोट करने के लिए, ताकि हम नए पेज़ पे हम लोग चले जाएं, या लिखते हैं कि मैंने एक नया बिजनिस अकाउंट खोला है, आपको करने के लिए जो सिक्स डिजिट OTP आएगी, OTP नहीं कहते हैं, कोड कहते हैं, सिक्स डिजिट कोड जो आएगा, वो हमको दे दीजे, किसी अपने पुरुश्मित्र से बात हो रही है, तो वो चैट के स्किन शॉट करके और आपको ब्लेकमेल भी शुरू करेगा, आपके कॉंटेक्ट में जो आप उसको लगता है कि यह सीनियर हैं या रिष्चदार हैं, उसको भेजेगा, तो यह नए तरह का साइबर जो हैं, फेस्बुक फ्रेंड हैं, उनकी फोटो डाउनलोड कर ली, और फिर आपको रिक्वेस्ट भेजी कि मुझे अर्जेंट 20,000 रुपए की जरूरत है, यह आपको उसने, हाला कि उसको कभी चैट डिटेल्स नहीं मिलेंगे, इसमें तो पूरा का पूरा वाटसेप उस वाटसेप करके यह पूछें कि जरा सिक्स डिजिट कोड बता देना, आप पहले फोन करके उससे पूछ लीजें, आपको पता लग जाएगा, और जैसे ही आपने पूछा ताची शुरू की, आपको ब्लॉक करके वो अगले नंबर पर, अगले कॉंटेक्ट पर लग उससे बचाओ के तरीके के बारे में जाने, क्रिमिनल मेंटेलिटी के बारे में जाने, क्रिमिनल बिहेवियर के बारे में जाने, वो परिस्टियां जिसमें क्राइम होता है, उसके बारे में जाने, ताकि आप सुरच रह सकें, इसलिए मैंने इसका जिकर करना जरूरी समझा तीसरी बात और जब मैंने लाइब किया था ठगी के बारे में बताया था एपिसोट 338 में उसमें ठगी और जालसाजी के बारे में एक किस्सा बताया था कि एक असिस्टेंट इंजिनियर को दो लोगों ने विजिलेंस का आफसर बनकर रोक लिया और उनके पैसे ले लिये उसी में ये भी जिकर किया था कि जो ठगी का नया तरीका चला आए महिलाओं को कहीं सूनसान जगह पर किनारे रोक लिया दो लोग उसमें पुलिस की वर्दी में या साधी वर्दी में हैं तो अपने आपको पुलिस बता के कि देखे आगे फ़ना जगह भीड़ है आपकी चेन खिच सकती है चिन सकती है ये लिफाफा ले ले लीजिए इसमें इसको रख के और इसे अपने पास सुरच्चित रख लीजिए महिला को लगता है कि ये हमारे भले की बात कर रहा है वो अपनी चेन और अंगुठी ये सब निकाल के उसमें रख के लिफाफे में लिफाफा वो देते हैं और फिर उसके बाद एक सेकंड के बाद लिफाफे को बंद करने के लिए और तीन-चार जगह तो वो स्टेपलर रखे रहते हैं लाइए भेंजी मैं इसका स्टेपल कर दूँ ताकि ये खिसके नहीं स्टेपल कर दिया इस बीच में उनका दूसरा साथी उसी तरह के एक लिफाफे में जिसमें कंकल पत्थर रखा हुआ है वो उनको पकड़ा दिया जाके जैसे ही खोला उन्हें इस बात का पता लग जया मैं इसलिए भी उस एपिसोड में मैंने आपको पताया था कि आप इसके शिकार नहों आप तुरंद कह दें कि भाई सम मैं रख लूँगी आप परिशान मत होई या कह देजे कि आगे हमारा बेटा ख़ड़ा हुआ है बही सामने और मैं अभी उसको लेके आती हूँ तब आप से बाग कराऊंगी बाग जाएगा इस एपिसोड के बाद 9 नॉवंबर 2021 को गोरक पुरसे सिरी राजे सिंग हमारे बहुत रेगुलर परिवार के वीवर हैं आप बहुत कमेंट भी करते हैं आप देखिएगा उन्होंने एक मेल भेजा उन्होंने लिखा कि मैंने आपका वो एपिसोड सुना था और उसी तरह की एक घटना आज के अखवार में हैं बहुत डिटेल में लिखा हुआ है अखवार की कटिंग उन्होंने मेल के साथ अटेच करके भेजी बोले यही एक्जेक्टली ये क्राइम जो आपने बताया था वो गोरक पुर में हुआ है एक महिला को उन्होंने लूट लिया वो दैनिक जागरन की कटिंग मैं आज कमिनिटी में डालूंगा 9 नौवंबर 2021 की और मैंने आपको बताया था ये 25 अक्टूबर 2021 को उसमें लिखा है कि सिंगालिया के बसेरा कॉल्नी की रहने वाली दुरगाबती जी संडे को 12 बजे महामना मदन मोहन मालिवी इन्वेस्टी अफ टेक्नोलजी बड़ा फेमस वहां का इंजिरिंग कॉलेज है के सामने गेट के सामने बने हुए बस स्टैंड पर इंतिजार कर रही थी बस का उन्हें शायद देवरिया जाना था इसी बीश में दो लोग मोटर साइकल से आए उन्होंने कहा कि देखे आप बस में चड़ेंगी और बस में पिछले तीन दिन से चैन और ये सब बदमाश खीच ले जाते हैं तोड़ ले जाते हैं आप प्रिपा करके इसको एक लिफाफे में लिफाफा दिया उन्होंने का इसको लपेट के रख लीजे और उसी जाल साजी में गहने वाला लिफाफा ये ले गए और कंकर पत्थर वाला लिफाफा उनको पकड़ा गए वो जैसे ही आगे बढ़े वैसे ही महिला ने फॉरन लिफाफा खोल के देख लिया देखा कंकर पत्थर वो चिलाई भागी लेकिन वो मुर्साइकल से चले गए 2021 और 20 की दसियों घटनाओं का जिकर इस कटिंग में है फिर मेरा निवेजन है मेरा रिक्वेस्ट है कि हमारे परिवार किसागोई परिवार के किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसी घटना नहो इसलिए मैं आपको श्री राजेश सिंग के उस मेल के बारे में बता रहा हूँ आज मैं उसे पोस्ट कर दूँगा कुछ लोगों ने और तमाम दुखी हो के बाते लिखी जैसे मेरे एक तो तीन-चार दिन तब मैं अपसेंट रहा और अभी दो दिन इससे नहराज हुए लोग हमारे परिवार के लोग बुलिट राजा लिखते हैं कि साब आप चार-पांच एपिसोड रिकॉर्ड करके रखा करिए और जिस दिन आपको ना आना हो उस दिन उनको अपलोड कर दिया करिए इससे आपकी कांटिन्यूटी बनी रहेगी राजा भाई बड़ा कठिन होता है कि हम जो है किसी घटना के बारे में जिसके बारे में आपको बता रहे हैं उसके फैक्स को पहले जान लें पुरानी पेपर कटिंग धूमनी परती हैं अपनी डायरी को देखता हूँ कोशिश करता हूँ कि हो सकता है ये निट पे मिल जाए ताकि फैक्स को कोई चैलेंज न करे इस पूरी प्रासेस में डेर दो घंटे लग जाते हैं और अगर मैं तीन चार या एक भी एगर एक दिन में स्टेंड बाई की रूप में रिकॉर्ड करूँगा तो समय लगेगा मैं तो सर्फ इसलिए इतना अबी रिकॉर्ड करूँगा फिर इसको अपलोट करूँगा थमनेल इसमें लगेगा तब आपके पास तक पहुंचेगा दो दो धाई घंटे इसमें लगी जाते हैं ये सही है कि मैं देर में करता हूँ रात में करता हूँ और अब नहीं जिम्मेदारी हो गई है तो हो सकता है समय कम मिले मैं पहले ही बता दूँ कि चुँकि सोला तारीक को मानी परधान मंत्री जी पुर्वांतेल एक्सप्रेस स्वे को देश के नाम समर्पित करेंगे उद्गाटन करेंगे इस बीच में हो सकता है अपने विभागी एकारे से अपने नए दाईत के कारण और जब भी मैं शाम को छे विजे के बाद दो घंटे के लिए भी रहता हूँ तो मैं जरूर रिकॉर्ड करता हूँ इतने दिनों से हो रहे करीब इधर तीन पांचे दिनों को छोड़ दीजे मैंने कभी इस तरह का कोविड होने के दौरान को छोड़ कर कभी इस तरह मैंने मिस नहीं किया होगा उस समय जब मैं पिली भीत में इस्टे करता था तब जरूर मैं बता के गया था कि साथ वहाँ संभो नहीं है नेट नेटवर्क वहाँ नहीं है पिली भीत में इसलिए दो चार अशे दिन के लिए लेकिन इस बीश में जो इर्रेगुलर हुआ हूँ उसका ये कारण है एक और हमारे किस्टा गोई परिवार के सदस्य है परसों का उनका कमेंट पढ़िएगा शिरी महेश सिंग सिंग ये आईडी है उन्होंने लिखा कि देखें मैंने आपके चैनल को कभी सबस्क्राइब नहीं किया लेकिन मैं देखता रहता हूँ आपका कोई टाइम नहीं है कभी शाम को अपलोड कर देंगे कभी देर रात करेंगे कभी करेंगे ही नहीं कभी गायव हो जाएँगे इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि न मैंने कभी सबस्क्राइब किया था और न मैं कभी करूँगा ये कमिट में आप पढ़िएगा और उसका रीजन लिखते हैं कि जिसके टाइम का ही कोई ठिकाना नहीं है उसके पीछे में क्यों भागूँ महे सिंगी गुस्से में आपने ज़्यादा लिख दिया एक दो दिन नहीं आया तो मेरे टाइम का ठिकाना नहीं है ऐसा नहीं है आपके पास चैनल में सारे 342 जो भी हैं वो आपके पास हैं आप उसमें टाइम देख लिया करिए कब अपलोड किया गया कब से लोगों ने देखना शुरू किया लगबग वही टाइम है आफिस के काम से या बाकी काम से चाह उस समय तो दो बार के कोविड में आफिस के भी काम नहीं हुआ करते हैं तो टाइम से अपलोड हो जाया करता है अभी जब मैं रिटार्मेंट के बाद फ्री था खाली था तब भी बहुत गैप नहीं हुआ लेकिन अब ये थोड़ी से मजबूरी है दूसरा ये मैं चैनल या ये जो एपिसोड हैं ये मैं कोई पैसे के लिए मैं कोई प्रोफिस्नल यूट्यूबर नहीं हूँ डिर साल दो साल तो मैंने मोनेटाइज ही नहीं किया और आप ही लोगों के रिक्वेस्ट के बाद कि साव आप तो रिटायर हो गए मोनेटाइज कर लिए कभी मेरा ध्यान इस पर नहीं रहा कि मैं नहीं करूँगा तो मेरे पैसे नहीं बनेंगे ऐसा कभी नहीं रहा मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि हमारे से जुड़े हुए सभी लोग हमारे परिवार के सभी लोग किसी न किसी तरह की क्राइम से उनका बचाव कैसे होगा इसलिए मैं इतनी मेहनत करके आपके सामने क्राइम की घटनाएं ले आता हूँ मैंने बहुत बार बताया है कि मैं प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ मेरे पास कोई टीम नहीं है मैं अपनी याददाश्ट और फैक्स को स्टेट करके आपके सामने क्राइम की वो घटनाएं ले आता हूँ जिससे आपको थोड़ा सबक में ले थोड़ा सावधान है आपके दिमाग में वो चीज़ बनी रहे अब आज की वारदात काफी टाइम हो गया आज की वारदात फिर है लखनव की थाना है कृष्णा नगर महला है किला महमदी और तारीख है 22 अक्टूबर 1998 बीकर सेक्षन के लिए बनी कॉलनी में मकान नंबर E108M में कॉंसेबिल सूर नरायन चतुरवेदी का परिवार रहता था वो खुद भी रहते थे और परिवार रहता था पहले कभी वो पोस्ट रहे होंगे आस पास उन्होंने खरीद लिया लेकिन उस दिन उनकी पोस्टिंग कृष्णा नगर की है दूसरी चौकी बिजनौर में थी और वो रात की ड्यूटी पर तैनाथ थे सवेरे सवेरे करीब आठ बजे इनके ठीक पडोसी यतींद्र कुमार त्रिपाठी ने पुलिस को सूचना दी हमारे जो पडोसी हैं श्री नरायन चत्रुवेदी जी इनके पूरे परिवार की हत्या हो गई है जबकि चत्रुवेदी जी ड्यूटी पर अपनी चौकी पर इतना सुनना था इस्पेक्टर गिरते पढ़ते तुरंत पहुंचे बड़ी घटना थी एक पुलिस कर्मी के परिवार की हत्या थी आप समझ सकते हैं कि पुलिस कर्मियों में आक्रोश आने में समय लगता नहीं है तुरंत मौके पर पहुंचके उन्होंने देखा कि कॉंस्टेबिल सूर नरायन चत्रवेदी की पुत्री कुमारी नीतू पांच वर्ष पुत्री कुमारी विकी तीन वर्ष और पुत्री कुमारी इंदू डेढ़ वर्ष शरीर धारदार हत्यारों से अटा पड़ा था तीनों की मृत्ति हो गई थी उनकी पत्नी सीता देवी जिनकी उम्र 28 साल थी वो भी अचेत अवस्था में घायल पड़ी हुई थी ऐसा लग रहा था शायद इनकी मृत्ति हो गई सिपाहियों ने बाकी लोगों ने देखा तो उनकी सांसें चल रही थी फौरण उन्हें अस्पताल के लिए भेजा गया इतनी गंभीर घटना थी और चौथी लड़की इनकी कुमारी रिंकी जिसकी उम्र करीब आठ साल थी वो एक कोने में दुब की बैठी हुई थी वो मांसिक रूप से दिव्यांग थी मंद बुद्धी थी और उसकी ग्रोथ मेंटल ग्रोथ ना के बराबर थी उससे पूछने का प्रयास किया गया लेकिन वो कोई भी चीज न समझ पा रही थी न बता पा रही थी इतनी बड़ी घटना के एक सर्विंग कॉंस्टेबल जिसकी तैनाती उसी थाने के दूसरे चौकी पर है उसके परिवार की हत्या हो जाए लगभग पूरे परिवार की आईजी जोन थे उस समय करमबीर सिंग वो भी भागते दोड़ते मौके पर पहुंचे डिआजी रेंज थे श्री एक गुपता वो भी मौके पर एससपी लखनव उस समय थे एक डी दिवेदी साथ वो भी पहुंचे एसपी सिटी थे श्री सुभास बगेल मुस्से एक रेटायर हो गए एकडी दिवेदी साथ वो भी रेटायर हो गए और एसपी आरे थे विजे भूशन वो आईजी होके वो भी रेटायर हो गए मैं स्टी एफ में था देशे ये संसनी के इस घटना का पता लगा हम लोगों को डी जे आउफिस से डारेट के आगया कि आप लोग भी पहुंचे हैं हम भी पूरी टीम लेकर वहां पहुंचे हैं वहां घर के भीतर एक कोने में एक फावडा रख्त रंजीत पड़ा हुआ था किसी के कुछ समझ में नहीं आ रहा था सीता दिवी यानि सूर्य कुमार चत्रवेदी की जो पत्नी थी उनके गर्दन में गंभीर घाव था होश में थी लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रही थी कोशिश की गई कि कागज कलम दिया जाए शायद वो पताएं क्योंकि वही चश्मदीद गवा हैं पूरी घटना की लेकिन वो कुछ न लिख पा रही थी न बोल पा रही थी न समझ पा रही थी सूर नरायन सत्रवेदी को उनके ड्यूटी स्थान से खबर करके गाली भेज कर उन्हें मौके पर लाया गया वो भी बिचारा वहां पहुँचके अपने परिवार की यहालत दे कर विक्षिप्थ हो गया थोड़ी देर में उसने कहा कि मेरा एक भतीजा प्रदीब भी साथ में रहता था उसका नहीं इसमें कहीं पता लग रहा है वो कहां पर है चुकि ये बात महां मौझूद किसी पुलिस अधिकारी को नहीं पता थी कि इनका कोई भतीजा है जो इनके साथ ही पिछले साल भर से रह रहा है उन्होंने उसका हुलिया पूछा क्या पहने हुए था बोले हम जब डूटी पर गए थे तो ये ये पहने हुए था उसको ढूंडना शुरू किया तब ही पडोस के किसी व्यक्त ने बताया कि उसको सुबह छे बदहवास हालत में घर के बाहर भागते हुए देखा था कहा गया ये पता नहीं बारलेस पे मैसेश किया गया पूरी हुलिया बताई गए कि जहां कहीं ये वक्त मिले इसको तुरंट खाने पर बिठा लिया जाए इसे पूस्त आच इस तीरे हत्याकान के मामले में बहुत आवश्यक है तमाम हला गुला के बाद अचानक जो पियार वीज होती थी पुलिस रिस्पॉंस वहिकिल होती थी उस जमाने में चलती थी आजकल तो डायल हंडर्ड वन वन टू तमाम वहिकिल चलती है उसमय यही एक वहिकिल एक थाना चेतर में एक चलती थी जो गश्त किया करती थी जिस पर वायलेस हुआ करता था उसने वायलेस से कृष्या नगर थाने में सूशना दी कि बिजली पासी किले के पास के जंगल में एक लड़का संभौता पेड से गिर गया था गंभीर रूप से घायल हो गया था उसको डिस्टिक हॉस्पिटल बलरामपूर भेज दिया गया मैसेज में उसका हुलिया बताया गया कि ये कपड़ा पहने हुए है इतनी लंबाई है ये रंग है इस तरह की बाते बताईएं कौस्टेबिल चतुरवेजी से ये पूछा गया कि ये इस हुलिया का तो ने उसने कहां सा भी हुलिया तो मेरे भतीज़े के लग रही है फरण उसको एक गाड़ी में बिठा कर और बल्लामपूर हॉस्पिटल भीजा गया कि जाके देखो ये वही है और अगर नहीं है तो उसको ढूला ढूला जाना चाहिए पुलिस उसको लेके वहां गई और उसने देखते ही पहचान लिया कि ये परदीब है लेकिन तब तक प्रदीब की मृत्यू हो चुकी थी बहुत उंचाई से गिरने से गंभीर चोटे आई थी और तब तक उसकी मृत्यू हो गई थी कुल मिला के चार लाशें हो गए एक परिवार की तीन बच्चियां और एक उनका सचेरा भाई इन चारों को सील बंद किया गया और फिर इनको पोस्मार्टम के लिए भेज दिया गया पोस्मार्टम रिपोर्ट भी आ गई बाकी तीनों बच्चियों की शार्पेस्ड वेपन से एंटिमार्टम इंजरीज और ब्लेडिंग के कारण मृत्ति हुई थी और प्रदीप की हाइट से गिरने की वज़े से मल्टिपल फ्रेक्चर्स और हेड इंजरी के कारण मृत्ति हुई थी पुलिस ने बड़ी कोशिश की साइकोलोजिस्ट को बुलवाया महिला कॉंस्टिबिल से बात कराई कि रिंकी जिसके आठ साल उमर थी उससे कुछ बात पूछी जाए लेकिन सारी मेहनत बेकार हो गई उससे कुछ भी पता नहीं लगा वो कुछ भी बताने की इस्तिती नहीं थी जल्दी जल्दी पोस्टमार्टम कराया गया पोस्टमार्टम रिपोर्ट लेके कॉंस्टिबिल सत्रुवेदी चार लाशों को लेके अपने ग्रेजन प Careission गोंडा उनका अंतिम संजकार के लिए उनके अंतिम संजकार के लिए चले गये इस बीच में सारा ध्यान के इंद्रित किया गया टीमें बनाई गई गोंडा भेजे गए कि इनकी कोई पारवारी करंजिश तो नहीं है बाकी यहां जहां जहां वो तैनात रहे वहां जानकारी करने के लिए कि यहां किसी के खिलाब कोई कारवाई तो नहीं की थी करीब चार सार पहले इसके गाउं में गुंडा के इसके घर में डकैती पड़ी थी जिसमें एक डकैत को मौके पर पकड़ लिया गया था उससे भी रिलेशन देखा गया लेकिन उसका भी पता नहीं लगा कि ये उससे कहीं से समन्दित हो सारे लोगों को इस बात का इंतजार था कि सीता देवी कब बोलने लायक हो और कब पूरी बात क्योंकि चश्मदीद वही थी और सिर्फ वही वही और सिर्फ वही इस बात को बता सकती थी डॉक्टर्स ने बताया कि वह खत्रे के बिलकुल बाहर हैं लेकिन चुकि गले में गंभीर चोट है इसलिए वोकल कार्ड उनकी वो उसको रिकवर होने में थोड़ा टाइम लग रहा है हुआ भी यही करीब एक महीने बाद वो कुछ बोलने की इस सिती में आई और दो दिन लगातार उनके बोलने और फिर उसको करेट करने के बाद पूरी बात समझ में आ गई उन्होंने बताया कि रिंकी को सबने देखा कि वो है तो साथ-ाट साल की और बिलकुल मंद बुद्धी है दिव्यांग है लेकिन उसका आसामानी रूप से सरीर का विकास हो रहा था वो उसने बताया कि वो रात भर अपने बाकी बहनों को और हमको सोने नहीं देती थी रात भर जगती थी और किसी ने किसी बहाने किसी को उठाना परेशान करती थी पिछले एक महिने से वो प्रदीप के साथ सोने लगी और जब से प्रदीप के साथ सोने लगी वो कता ही किसी को रात में परेशान नहीं करती थी माने बताया कि तीन-चार दिन बाद मुझे कुछ थोड़ी सी प्रदीप के पास उसका सोना मुझे अच्छा नहीं लगा मैं उसे जवरजस्ती अपने पास ले आई लेकिन जैसे ही मैं सो गई वो फिर भाग गई प्रदीब के पास तीन-चार दिन कोशिश करने के बाद भी जब वो नहीं आए तो ये माना गया कि भाई है ये प्रदीब की उमर बाईस साल थे हो सकता है इसके पास वो कमफर्टिबल हो इसलिए वो सोती रही घटना वाले दिन सीता देवी ने यानि तीनों बच्चियों की माने बताया कि रात में करीब साड़े तीन बजे अचानक रिंकी की चीखने की अवाज आई मेरी नीन खुल गई और उठते ही मैंने पहले कमरे की लाइट जलाई लाइट जलाते ही जो देखा मैंने मैं दंग रह गई रिंकी के शरीर पे कोई कपड़ा नहीं था और प्रदीब जल्दी जल्दी अपने कपड़े पहन रहा था सीता देवी ने बताया कि मुझे समझने में देर नहीं हुई कि आखिर ये क्यों चीखी मैं गुस्से से पागल हो गई और मैंने कहा कि फॉरण तुम इस घर से निकल जाओ सबेरे तुमारे चाचा आएंगे मैं सब बताऊंगी और तुम्हें यहां से सीधे गोंडा के लिए भेजूंगी और अभी तुरंत बाहर निकलों में दरवाजा बन कर रही हुई उसका कहना था उस समय परदीप कुछ नहीं बोला चप्पल ढून रहा था अपनी चप्पल पाया और जैसे ही गेट के पास पहुचा उसने वहां रखा हुआ एक फावड़ा देखा और एक दम से फावड़े से अपनी चाची सीता देवी पर बार कर दिया एक फावड़ा सिर पर और एक उनकी गर्दन पर लगा सीता देवी का कहना है कि मैं बिहोश हो गई उसके बाद तो मुझे कुछ पता नहीं लेकिन जो चीखना चिलाना या मेरा गुस्सा होना उसकी वेज़े से बच्चियां तीनों जग गई थी मुझे लगता है कि मेरे मारने के बाद उन तीनों बच्चियों को इसने मार डाला और चूंकि जैसा आप बता रहे हैं मौके पर रिंकी ने सारे कपड़े पहन रखे थे तो ऐसा लगता है उसने रिंकी को कपड़े पहनाया हो सकता है उसे उस समय ये लगा हो गलानी हुई हो कि वो वहां से भागा और बिजली पासी किले के पास जो जंगल है उसमें पीपल के बहुत पुराने दरत में वो उपर चड़ गया शायद इसलिए कि उपर रहूँगा तो किसी को पता नहीं लगेगा नीचे रहूँगा तो पुलिस या बाकी घर के लोग ढूँड लेंगे और शायद उपर चड़ने या उपर से थोड़ा नीचे आने या कमफर्टेबिल होने की प्रासेस में वो वहां से खिसका नीचे जमीन पर गिरा और मर गया पुलिस के रिकॉर्ड में ये तीन तीन बच्चियों की हत्या ये बंद कर दी गई क्योंकि पुलिस के हिसाब से और वैसे भी किसी को कोई शंका नहीं थी जो पेपर कटिंग से मेरे पास कि प्रदीप ने ही इन तीनों को मारा जो वजह उनकी माने बताई वो भी समझ में आती है चुंकि हत्यारा मारा गया अपनी मौत मारा गया इसलिए इस क्राइम को आगे बढ़ाने की कोई आवश्यक्ता नहीं फाइनल लिपोर्ट लगी और तीन तीन जान जाने के बाद फाइल बंद हो गई आज की घटना आज की घटना में एक कामुक लड़के ने सारे रिष्टे नातों को तार तार कर दिया और मानवता को शर्म सार कर दिया पकड़े जाने पर तीन मासूमों की हत्या कर दिया जिसमें से एक देड़ साल की बच्ची भी थी क्या कुसूर रहा होगा वो तो पहचान भी नहीं पाएगी लेकिन उसको भी मार दिया अपने को छिपाने के लिए कि मैं पकड़ा न जाऊं मेरे पे किसी की निजर न पड़े पीपल के बड़े दरत पे चड़ गया और नियती को शायद यही लगा होगा कि इसके पाप की सजा तत्काल ही मिल जाए वहां से फिसला नीचे गिरा और मर गया पर ऐसा हुआ क्यों कौन सी परिस्थितियां ऐसी थी कि तीन तीन बच्चीयों के हत्या हो गई एक तो यह सीता देवी के पाल्ट पर यह लापरवाही है कि जो बच्ची मंद बुद्धी है दिव्यांग है अपनी बात न कह पाती है न सुन पाती है उसकी बाकी बच्चीयों से सबसे ज़्यादा केर होनी चाहिए थे अपने पास रखती है सपोस करी वो भाग रही थी कारण ढूंती कि ऐसा क्यों कर रही है उसके पास क्यों सोती है कोई नो कोई तो कारण होगा और जब सोती है तो कभी कभार रात में एकाज बारों है चैक ऐसा नहीं है कि पहली बार उसने ऐसा किया होगा प्रदीब ने इसका कारण भी पुलिस ने जानने की कोशिश की तो प्रदीब का जो जो जोला था जिसमें उसके कपड़े उप रहे थे उसमें बहुत धेर सारे चौकलेट और टौफी के रैपर मिले और भी बच्चें हैं अगर रैपर पड़ा हुआ मिलता तो पूछते कि कौन टौफी लाया किसने खाया ऐसा लगता है वो जान बूच के वो चौकलेट और टौफी ले आता था और संभवता जब सब सो जाते थे रात में ही टौफी और चौकलेट की लालस देकर उस बच्ची के साथ गलत खरकत करता था दूसरा मैंने हमेशा आपको बताया कि जब भी घर में बच्चियां हों जवान हों छोटी हों बड़ी हों महिलाएं हों तो किसी भी गैर मर्द को घर की एक्सेस नहीं देनी चाहिए चाहे वो रिष्टदार हो चाहे दोस्त हो चाहे परिवार का हो क्योंकि मेल मेंटल्डी या ये कह लें कि किसी का जो बाइलोजिकल प्रॉसेस है किसी के ग्रोव करने का वो कब विकृत हो जाए इसका कोई भरोसा नहीं है मेल का मतलब मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूं ऐसे विकृत मानसिकता वाले पुरुशों की बात कर रहा हूं जो मानसिक रूप से विकृत होते हैं और इस बारे में मैंने कम से कम आपको 10 से 15 घटना बताई हैं पूरे सारी एपिसोर्स को मिला दें एक घटना तो बहुत प्रॉमिनेंट है जो मेरे शायद केरियर में सबसे खराब घटना जिसको मैं मानता हूं जिसमें एक स्कूली बच्चों को रिक्षे से घर और स्कूल ले जाने वाले लड़के ने आदमी ने बलकि दो ढ़ाई सो बच्चियों के साथ गलत हरकत की थी लेकिन जब उसने बैटरी वाला रिक्षा ले लिया उस पर पेरेंट्स अपने बच्चों को नया नया शुरू हुआ था किसी योजना में मिला था पेरेंट्स उसको उस बहुत छोटे बच्चों को बच्चियों को उससे भेजने को तैयार नहीं हुए सब के दरवाजे पे गया धीरे धीरे जब वो बिले तब तक एक दिर साल हो गया था फिर एक बच्ची के साथ उसने कुकर्म किया उसको मार दिया बोरे में बंद कर दिया लाश को ले जाकर सामने कहीं फेंग दिया आप देखिएगा इस घटना को बहुत ही मारमिक बहुत ही गंभीर घटना थी तो ऐसे विक्रित लोगों के बारे में मैं आपको पता चुका हूँ इसलिए घर में महिलाएं जवान लड़कियां बच्चियां कोई भी हो किसी भी बाहर के विक्ति को मेल को लड़के को कम उमर का हो जादा उमर का हो कभी ऐसे घर की एकस्स नहीं देनी चाहिए रखना यह नहीं चाहिए पुराने जवाने में तो जो आज भी ग्रामिक छेतरों में इविन बेहन भाई अगर हम उमर हैं तो उनको अलग-अलग कमरे में सुलाय जाता है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह सब एक जैसे होते हैं लेकिन यह कुछ प्रताएं हैं चल नहीं उनके पीछे कोई रीजन रहा होगा और इतनी जो घटनाएं मैंने इस तरह की बताई हैं जिनमें किसी को एकसेस दी दी गई घर पे और उसने सारे रिष्टे नाते तोड़कर और सारी हदें पार कर दी ऐसे कम सकम 10-15 इपीजोर्स मैंने सुनाए हैं हमरे ख्याल से आज के लिए इतना ही और मेरी बात से आप सहमत होंगे नहीं सहमत हैं तो आप हमें मेल करें कमेंट में लिखें मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ अपना मेल आईडी आर ए जे ए एस एच राजेश आज के लिए बस इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद